हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel Ds best electrical में आपका स्वागत है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, हमने ऑलरेडी कई कॉइल भर ली है और अब इसकी ऊपर की स्लॉट पेपर लगाएँगे। तो दोस्तों देखिए हम किस तरह से ऊपर का पेपर लगाते हैं, इसी तरह से आप भी कॉइल रिवाइंड करने के बाद पेपर लगाएं और कोई दिक्कत नहीं पड़ेगी। तो चलिए दोस्तों हम दिखा रहे हैं पेपर किस तरह से लगाए। तो आपको पेपर को कट कर लेना है थोड़ी छोटे-छोटे टुकड़ों में, साइज देख लीजिएगा कितना साइज लगेगा इसमें, उसी के नाप से थोड़ी थोड़ी कट कर लेना है। तो दोस्तों हमने पेपर को कट कर रहे हैं। तो दोस्तों पेपर हमारा कट चुका है। अब देखिए इसको हम लगाते हैं। तो चलिए दोस्तों इसको थोड़ा थोड़ा मोड़ लेते हैं, थोड़ा इधर थोड़ा इधर। मोड़ने के बाद देखिए दोस्तों पेपर इस तरह से बन जाएगा और इसको इस बगल हल्के और इस बगल हल्के से दोनों तरफ रख के हल्के से दबा देना है। तो देखिए दोस्तों किस तरह से हमारा पेपर लग चुका है स्लॉट पेपर। तो इसी तरह से आप भी स्लॉट पेपर लगाएं और कोई भी तार टूटेगा नहीं, आसानी से लग जाएगा इसी तरह से। तो देखिए दोस्तों क्या फिनिशिंग के साथ हमने कॉइल रिवाइंड की है और फिनिशिंग के साथ भी पेपर लग चुका है। तो दोस्तों इसी तरह से आपको पेपर लगाना है। तो चलिए दोस्तों इसी तरह से हम दूसरा पेपर भी लगा के दिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों लगाने में कितनी आसानी होता है, फिनिशिंग के साथ में लग चुका हमारा दूसरा पेपर। चलिए दोस्तों और भी एक पेपर लगा के दिखाता हूँ। तो दोस्तों इसी तरह से हल्का हल्का मोड़ कर फिर लगा लेना है। तो देखिए दोस्तों ये पेपर भी मेरा लग चुका है। तो देखिए दोस्तों क्या फिनिशिंग के साथ पेपर मेरा लग चुका है, आराम के साथ लगता है। इसी तरह से आप भी पेपर लगाएं। और देखिए दोस्तों हमारा इस पेपर भी लग चुका। तो दोस्तों इसी तरह से आपको सारे पेपर लगा लेना है। तो देखिए दोस्तों हमने वीडियो की स्पीड थोड़ा तेज़ कर दी हूँ, क्योंकि वीडियो ज़्यादा बड़ी हो जाती है तो आप लोग देखते नहीं हैं, तो इसीलिए हमने वीडियो का स्पीड थोड़ा तेज़ कर दिया हूँ। तो दोस्तों इसी तरह से हमको सारे पेपर लगा लेना है। अब दोस्तों ये आखिरी के पेपर को भी लगा लेना है। तो देखिए दोस्तों हमारा पेपर लग रहा है। इसी तरह से आपको सारे पेपर लगा लेना है। तो देखिए दोस्तों पेपर लग के कंप्लीट हो चुका। अभी हमारा आखिरी का पेपर बचा हुआ है, आखिरी का दो तीन पेपर। तो चलिए दोस्तों इसको भी लगा लेते हैं। दोस्तों इसमें एक तार थोड़ा नीचे चला गया, इसको पेचकस के सहारे से सही कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों पेचकस के सहारे से सही करके मैंने स्लॉट पेपर लगा दिया।
तो दोस्तों ये आखिरी पेपर भी लगा लेते हैं। इसी तरह से आपको कॉयल के ऊपर का पेपर लगाना है। तो दोस्तों हमारा पेपर लग के कंप्लीट हो चुका। देखिए दोस्तों क्या फिनिशिंग के साथ पेपर लगा है, एक भी तार बाहर नहीं निकला। तो दोस्तों इसी तरह से आप भी पेपर लगाएं। और दोस्तों इसके अंदर एक बीच में स्लॉट पेपर डाल देते हैं ताकि कॉयल अगल बगल टच ना हो। तो दोस्तों देखिए हमने स्लॉट पेपर काट लिया और इसको इसके बीच में डाल देते हैं, जहाँ से कॉयल भरना स्टार्ट किया इसी के बीच में, ताकि दोनों आपस में टच ना हो। तो देखिए दोस्तों हमने बीच में स्लॉट पेपर डाल दिया हूँ ताकि यह कॉयल आपस में टच ना हो। क्या फिनिशिंग के साथ वीडियो बनी है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, thank you so much.